तो आज मैं आपके साथ वाइट सॉस पास्ता की रेसिपी शेयर करने जारी हूँ यह बहुत एजी और क्विक रेसिपी है और इसको एक बार जब आप बना लेंगे तो हमेशा यही रेसिपी आप फॉलो करेंगे पर उसके पहले प्लीज आप मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज लिए आपके पास्ता हो तो आप पास्ता भी समय अट कर सकते हैं मैकराणी से भी बन सकता है और इसे कवर करके दस मिट के लिए आप छोड़ दीजिए दस मिट हो गए है फिर हम इसे खोल के देखेंगे और एक बार चलाएंगे ताकि नीचे मैकराणी चिपके ना और चलाक है उसके लिए फस आप इसको चला लीजिए फिर इस तरह देखके आप नाइफ केल्फ से कट करके देखे इजी प्रेस हो रहा है मतलब हमारी यह मैकराणी अच्छे से पक चुकी है तो बस अब हम इसे अच्छे से इसका पानी निकाल देंगे और इसे खिला खिला बनाने के अब चलते हम अपने पार नेक्स प्रोसेस की तरह यहां पर मैंने बटर लिया है वनी स्पून तो आप एक पैन में इसी तरह वनी स्पून बटर एक कर दीजिएगा यह बटर अच्छे से मेल्ट हो जाए उसके बाद हम इसमें आट करेंगे ओनियन तो बस यहां पर मेरा बटर अच्छे से मेल्ट हो गया है तो अब मैं इसमें लएक टू मीडियम साइस फाइन चॉप्ड ओनियन मैं इसमें आट करूंगी अब बस इसे एक से दो मिनिट इस तरह चलाना है और अच्छे से इसे फ्राई करना है तो इसे चलाते रहिए और फ्राई कर लीजे और फिर आप इसमें लाइक एक से दो मिनिट हो जाएं उसके बाद आप इसमें और लाइक स्वीट कॉन वगिरा भी आट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं मैं केवल शिम्ला मेर्च आट करूंगी थोड़ी सी तो बस मैंने टूइ स्पून चॉप्ड लाइक इसमें आट कर रही हूँ और इसे भी में अच्छे से मिक्स करते हुए लाइक फ्राई करूंगी तो बस ये एक बार अच्छे से फ्राई हो जाए लाइक ऑनियन्स का थोड़ा सा थोड़ी से अप इसमें ग्रीन चिली भी आट कर सकते हैं मैंने यह वन ग्रीन चिली फाइन चॉप आट की हैं और बस इसका हलका सा कलर चेंज हो जाएगा उसके बाद हम इसे निकाल के कर लेंगे तो बस ही मैंने साइड में निकाल के रख लिया है अब चलते हैं नेक्स प्रोसेस की तरह अब उसी पैन में आप यहां पर मैंने अमूल का गार्लिक बटर लिया है अगर आपके पास यह हो तो आप यह यूज कर लिजेगा अधर वाइस नॉर्मल बटर भी आप कि आपके बना लीजेगा अब मैंने इसमें गार्ली बटर लियाए तो हल्का सा गार्लिक का थेस्ट यह तो वह अच्छा लगता है अगर वह अगर डालिक बटर नहीं हो तो अब बटर में अख भर कंड़ी जएगा तो सेम टेस्ट वह आएगा अब मैंने इसमें टू करके हाफ कप दूद आड करना है रूम टेंपरेचर वाला दूद होना चाहिए और इसके लम्स अटाते वे मैंने हाफ कप दूद पूरा आड कर लिया है तो इस तरह ये बन गया है इसके बाद हमने जो ओनियन फ्राई करके रखे हुए थे वो भी हम इसमें आड कर देंगे औ और हमारी जो मैकराणी थी आप देख सकते हैं और ऑईल डालने से मैकराणी काफी खिली-खिली सी है तो वह हमने इसमें आड कर दिये इन अच्छे से मिक्स कर दीजेगा अब इसके बाद हम इसमें आड करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट लैक इस पर टेस्ट आप सॉल्ट आड क आड करेंगे मौयूनी। तो आप हम इसमें और मिक्स करेंगे तो बिल्कुल इसका भीलट आड किस्ट मार्केट में डहिता है सेम बैसे ही आएगा तरह से मोयूनी आड करेंगे और इसे बस हम अच्छे से मिक्स कर देंगे एक से मिज़ना मिक्स करने के बाद यह हमारा वाइट साौस पास्ता रडी है एक अधम क्रीमी सा टेस्टी सा मस्त डिलेश्यस पास्ता रडी है तो इसे 2 मिठेऻ चलाएंगे आप देख पारे होंगे कि कितना ज़्यादा क्रीमी और टेस्टी है तो है ना यह बहुत एजी और क्विक रेसिपी चलिए अब हम इसे सेर्विंग बॉल में शिफ्ट कर लेते हैं तो बस यहाँ पर मैंने सेर्विंग बॉल में इसे शिफ्ट कर लिया है अब हम इसे प्लेट में लेते हैं सेर्व करने के लिए तो यह रहा हमारा टेस्टी टेस्टी डिलेशिस सा वाइट सॉस पास्ता तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स के तो जरूर बताईएगा और प्लीज लाइक और शेयर करना मद बूलिएगा और प्लीज अगर इसके रिलेटेट कोई भी कोशन हो तो आप कमेंट्स के तो मुझसे पूछ सकते हैं मैं रिपलाई करती हूँ तो चलिए बबाई and see you in next video take care and thank you for watching my video thank you, bye bye, take care